आमिर साहब, सबसे पहले मेरा सवाल आपसे ही है। एमआईएम जो तेलंगाना में सिर्फ 9 सीटों पर चुनाव लड़ती है विधानसभा में, वो लोकसभा के लिए यूपी में 20 सीटों पर चुनाव लड़ने की योजना बना रही है। इसका क्या मतलब निकाला जाए?
आ, आप जो भी मतलब निकाल सकते हैं, आप पहले ही वो बात कह दिए हैं। बात यह है कि असदुद्दीन ओवैसी ने दो महीने पहले ऐलान किया था कि वो सिर्फ तीन सीटों पे इलेक्शन लड़ेंगे।
हम्म।
ये पार्लियामेंट, ये असेंबली के इलेक्शन के बाद हुई थी बात।
हम्म।
उसमें उन्होंने कहा कि हम हैदराबाद, औरंगाबाद और एक बेगूसराय की सीट पे हम इलेक्शन लड़ेंगे।
हम्म।
उसके बाद जो तब्दीली आई है वो अब ऐसा लग रहा है कि वो बीस सीट, सात आठ सीट और चार सीट Maharashtra में ये बात कह दिए हैं।
हम्म।
तेलंगाना में तो एक ही सीट पे लड़ रहे हैं, अब ठीक है सत्रह सीटें हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे अगर हम मुसलमानों की बात करेंगे, देखिए असदुद्दीन ओवैसी की दो चीजें, एक ये है कि मुस्लिम वोट, उनको वोट कितने मिलते वो आप उत्तर प्रदेश के असेंबली इलेक्शन में ही अगर देख लेंगे तो बिल्कुल बराए नाम वोट उन्हें मिले थे, लेकिन उनकी वजह से हिंदू वोट का कंसोलिडेशन हो रहा बीजेपी के तरफ, ये बीजेपी को फायदेमंद पहुंच रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो प्रॉक्सी वोटिंग जो फायदा हो रहा है एक दूसरे का, बट बल्कि हम तो ये कहते हैं कि सप्लीमेंट्री और कॉम्प्लीमेंट्री पार्टीज हैं बीजेपी और एमआईएम। आप बी की बात करें थे, बी टीम की बात तो काफी चर्चे में है, यहाँ पर भी तेलंगाना में भी वो बात चलती है।
हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन देखिए यहाँ पे रूरल एरिया में असदुद्दीन ओवैसी नौ सीट लड़े हैं तेलंगाना के शहर में, हैदराबाद के शहर में, लेकिन तेलंगाना में उन्होंने एक्सटेंसिव कैंपेन की थी बीआरएस के लिए, लेकिन तेलंगाना के हैदराबाद छोड़कर वहां पे कहीं पर भी असदुद्दीन ओवैसी या असदुद्दीन ओवैसी की तरफ से कैंपेन चलाए जाने का फायदा बीआरएस को नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
उल्टा ये हुआ कि हिंदू वोट असदुद्दीन ओवैसी और बीआरएस एक होने की वजह से वो कांग्रेस की तरफ आ गए। Because यहाँ पे एक ये बात जरूर थी कि हम बीजेपी को भी चांस नहीं देंगे, हम हमको पसंद करेंगे बजाय इसके कि हम हिंदू मुस्लिम की पॉलिटिक्स या हिंदुत्व की पॉलिटिक्स को यहाँ अपनाने की।
हम्म।
ये एक बात आई थी। और ऐसा है कि दूर के ढोल सुहाने एक यहाँ पे कहावत है
जी।
वैसे ही अगर देखा गया तो असदुद्दीन ओवैसी हो सकता है कि यूपी में, Bihar में, कश्मीर में आ, काफी लोगों को अच्छे दिखते हैं, उनको अच्छे दिखते हैं, लेकिन ग्राउंड पे उनको प्रॉब्लम हो रहा है। अभी अगर दो हज़ार उन अठारह और 2023 के इलेक्शन में देखेंगे तो एक लाख वोट कम उनको, उनकी पार्टी को मिले हैं, तो इससे भी वो काफी हद तक परेशान है। तीन दिन पहले एक जलसा हुआ था, उसमें उन्होंने इनडायरेक्टली देखिए, अभी तक ऐसा होता था कि अगर हमारा नाम लेते तो अखबार को काला करने की बात होती थी या कोई उनके अगेंस्ट में काम करने वाले की बात होती थी तो बराए बिल्कुल बाज़ाब्ता नाम के साथ वो अटैक करते थे। इस मर्तबा उन्होंने एक नई मार्केटिंग स्ट्रेटजी के तौर पे प्रोडक्ट का नाम लिया है।
जी।
अपने दुश्मनों को उन्होंने चौकन्ना किया है कि आपका प्रोडक्ट यकीनन बहुत अच्छा है, आप प्रोडक्ट को जितना बढ़ावा देना चाह रहे हैं दीजिए, लेकिन मेरे खिलाफ अगर काम करेंगे तो हम इसको छोड़ेंगे नहीं, आप इलेक्शन में भी लड़ना है तो लड़ लीजिए। तो इस किस्म की बात किए थे, तो उनकी कहीं ना कहीं अंदर से जो कैफियत है वो परेशान कुन है। एक और आखिरी बात कहूंगा मैं कि असद ओवैसी के ये डिसीजन के ऊपर ये कहा जा रहा है कि उनके करीबी साथियों के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए ED और इनकम टैक्स के रेट्स चल रहे हैं हैदराबाद में।
जी। हम्म।
तो उसको ये मान के ये माना जा रहा है कि सोशल मीडिया में भी ये बात आम है कि शायद वो रेट्स को देखकर इन्हों और ज्यादा सीट्स की एक ऐलान करते चले जा रहे हैं।
बिल्कुल।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।